जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। C D S two thousand eleven में आया हुआ है। इसमें एग्जामिनर ने कहा कि कोई compound interest पे अमाउंट दो साल में 9680 हो जाता है और तीन साल में जो अमाउंट होता है 10648 होता है। तो वो पूछ रहा है रेट ऑफ interest. जब भी आपके पास इस तरह का क्वेश्चन आए तो कुछ नहीं करना, आपको ये देखना है कि टू साल में टोटल अमाउंट कितना हो रहा है आपका 968 और जीरो, और नेक्स्ट ईयर में कितना हो रहा है आपका 10648। तो आप इसका डायरेक्टली डिफरेंस निकालेंगे, डिफरेंस जो आएगा आपका 968 आएगा। ये अगर मेरे पास प्रिंसिपल अमाउंट माना तो इनके बीच का डिफरेंस जो होगा वो मेरा क्या होगा, सिंपल interest होगा। तो 9680 मैंने यहाँ रखा, इसको 100 से मल्टीप्लाई किया तो ये मेरे पास में डायरेक्टली क्या आ जाएगा आपका 10%। यानी इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।